Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 31st of July 2024. तो गाइस आज है तारीख 31 जुलाई 2024 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है डल लेक को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कॉमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि upsc पैटर्न के ऊपर बेस्ड है। डेली बेसिस पे हम यहाँ पर एक प्रैक्टिस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। दोस्तों याद होगा परसों के वीडियो में हमने अगरवुड के बारे में डिस्कशन किया था। तो अगरवुड से रिलेटेड आपके पास में तीन स्टेटमेंट्स हैं, बताना है तीनों में से कौन कौन से स्टेटमेंट सही हैं। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये अगरवुड है ये एक्विलेरिया ट्री के अंदर फंगल इन्फेक्शन होने की वजह से फॉर्म होता है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इस पर्टिकुलर अगरवुड का मेनली इस्तेमाल किया जाता है फूड फ्लेवरिंग इंडस्ट्री के अंदर में, जहां पे खानों के अंदर फ्लेवर के लिए इसका यूज़ हो रहा है। थर्ड स्टेटमेंट बोलता है कि जो साइट्स नाम की बॉडी है, याद है ना परसों पढ़ाया था, convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora, तो इस साइट्स के अंदर जो लिस्ट प्रेजेंट है उसमें अपेंडिक्स टू में कवर किया गया है अगरवुड को। अब बताइए तीनों में से आ, कौन कौन से स्टेटमेंट सही है। नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, option number A one only, B two only, C one and two only, या फिर D one and three only. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों वनडे एग्जामिनेशन के अंदर भी डायरेक्टली आपसे यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। हाल ही में एक देश काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है जिसका नाम है लाओस। लाओस एक basically south east Asian country है। अब दोस्तों ये चर्चाओं में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली इस पर्टिकुलर कंट्री में ईस्ट एशिया समिट हुआ। उस समिट में दुनिया भर के जो फॉरेन मिनिस्टर्स थे वो प्रेजेंट थे। हमारे कंट्री के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, वो भी यहाँ पे गए इस मीटिंग को अटेंड करने के लिए। उसके अलावा रशिया के फॉरेन मिनिस्टर, चाइना के फॉरेन मिनिस्टर, सभी लोग यहाँ पे प्रेजेंट थे। तो इस मीटिंग के दौरान दोस्तों एस जयशंकर साहब ने दुनिया का पहला स्टाम्प, जो दुनिया का पहला डाक टिकट आप कह सकते हैं हिंदी में, जिसमें श्री राम लला विराजमान को फीचर किया गया है, और ऐसे स्टाम्प को दोस्तों अनवील किया गया। और ध्यान रखिए ये दुनिया का पहला ऐसा स्टाम्प है जहां पर श्री राम लला विराजमान को डिपिक्ट किया गया है।
जिसको रिसेंटली लाओस ने जारी किया। ये वो स्टाम्प आपको एग्जैक्ट तरीके से नज़र आएगा। उसके अलावा साथ ही साथ में दोस्तों लॉर्ड बुद्धा को लेकर भी ये स्टाम्प जारी किया गया है, जो कि दर्शाता है दोनों कंट्रीज़ के कल्चरल रिलेशंस को। क्योंकि अगर आप लाओस को देखोगे तो Laos as a Buddhist country है और बुद्धिज़्म दोस्तों यहाँ पर इंडिया से शुरू हुआ और फिर दुनिया भर के कंट्रीज़ में फैला। ऑब्वियसली बात है लाओस में भी गया। तो जैसे मैंने आपको बताया, ये जो पर्टिकुलर जेस्चर है ये दर्शाता है दोनों देशों के कल्चरल हिस्ट्री को। कल्चरल इतिहास देखोगे तो वो बहुत ही ज़्यादा गहरा है, अभी उसके बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन पहले दोस्तों लाओस का मैप देख लो, मैप भी हमारे एग्जाम के लिए रेलिवेंट है। तो इसको अगर हम जूम करते हैं तो यहाँ पे आपको नज़र आएगा बगल में इंडिया, फिर उसके बाद आपने इंडिया से जाना है साउथ ईस्ट एशियन वाले रीजन में, यहाँ पे आपको नज़र आएगा लाओस। लाओस के आसपास कौन कौन से कंट्रीज़ प्रेजेंट है, वियतनाम है ऊपर, नीचे थाईलैंड है और इधर यहाँ पे आपको कैम्बोडिया नज़र आएगा। ठीक है, इधर यहाँ पे साउथ चाइना सी है, इधर बे ऑफ बंगाल है और वियतनाम के ऊपर भी दोस्तों यहाँ पे आपको चाइना प्रेजेंट नज़र आएगा, जस्ट लाओस के ऊपर ही है। फिर म्यांमार भी है जिससे यहाँ पे लाओस का एक बॉर्डर लगता है। तो ये सभी कंट्रीज़ लाओस के आसपास आपको नज़र आएंगी। हाँ तो दोस्तों हम बात कर रहे थे कि लाओस के और भारत के कल्चरल हिस्ट्री के बारे में। तो जैसे भारत के अंदर में रामायण है दोस्तों, और कई स्पेशल ओकेजन्स पर जो ये रामायण है इसको पूरा दिखाया भी जाता है, शोज़ होते हैं, ये आपको पता होगा। तो होता यहाँ पर यह है दोस्तों कि रामायण जैसा भी जैसा ही बिल्कुल लाओस का एक खुद का यहाँ पर वर्जन है। तो लाओस का खुद का रामायण का जो वर्जन है उसको नाम दिया गया है रामाकीन, या यहाँ पे बोला जाता है वो स्टोरी है फ्रा लक फ्रा राम की। तो ये भी एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है दोनों देशों के कल्चरल हिस्ट्री के पीछे का। ना आगे आते हैं। बाकी दोस्तों आज के न्यूज़पेपर पे पेज नंबर वन पे आपको ये आर्टिकल देखने को मिल जाएगा, जो अगेन एग्जाम के लिए specially GS paper number one geography के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन दोस्तों साथ ही साथ में एक साइड न्यूज़ भी है। हुआ यहाँ पर यह है कि केरला के अंदर में जो स्पेशली वायनाड वाला रीजन है, यहाँ पे एक लैंडस्लाइड देखने को मिला, भूस्खलन देखने को मिला। उस लैंडस्लाइड की वजह से लगभग 122 लोगों की जान जा चुकी है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं वो कितना भयंकर होगा। पूरा यहाँ पर जो ज़मीन है ऊपर की ढह गई, नीचे जो लोग प्रेजेंट थे उनमें कई लोगों की जान गई, 197 लोग यहाँ पर इंजर्ड हुए हैं ये भी बताया गया है। और कई सारी यहाँ पर लैंडस्लाइड्स नज़र आई हैं केरला के अंदर में। जो ये पूरी कैजुअलिटीज़ हुई हैं इसको देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंसमेंट किया है एक्स ग्रेशिया पेमेंट का। तो जिन भी लोगों की जान गई है उनके फैमिली मेम्बर्स को दो लाख रुपए का दिया जाएगा ये पूरा एक्स ग्रेशिया पेमेंट, और साथ ही साथ में जो इंजर्ड हैं उनको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का ये दिया जाएगा। ठीक है, बाकी जब हम इस डिज़ास्टर जोन को देखते हैं तो ये एक मैप रिलीज़ किया गया है। इस मैप को दोस्तों आप ध्यान से देख सकते हैं। ये हमारे पूरा केरला का मैप है। इस केरला के मैप में वायनाड वाला रीजन ये आपको नज़र आएगा। इसको जूम करेंगे तो ये नीचे यहाँ पे एक और फोटो आपको प्रेजेंट देखने को मिलेगा। तो ये वो चार प्लेसेस हैं, एक है कलपेता, दूसरा यहाँ पे है अतमला, देन उसके बाद में है मुंदाकई, देन है यहाँ पर चुरालमला। तो ये वो पर्टिकुलर रीजन्स है दोस्तों जहाँ पे भयंकर लैंडस्लाइड्स हुई हैं और उन लैंडस्लाइड्स की वजह से यहाँ पे कई सारे लोगों की जान गई है। केरला के जो चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन, तो इन्होंने यहाँ पर एक इंटेंस रेस्क्यू एफर्ट शुरू कर दिया है, जहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट की जो फोर्सेस हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की फोर्सेस हैं, वो सब लगातार यहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही हैं, क्योंकि काफ़ी मलबे पे पड़ा है तो उस मलबे को भी हटाया जा रहा है ताकि देखा जा सके कोई और डेड बॉडीज़ भी तो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सिचुएशन ये थी कि जो पहली लैंडस्लाइड हुई, क्योंकि यहाँ पे वर्ड यूज़ किया जा रहा है लैंडस्लाइड्स, कई सारी लैंडस्लाइड्स दोस्तों देखने को मिली लगातार, जिसकी वजह से ये भयंकर दृश्य आ रहा है। इसके पीछे का रीज़न भारी भरकम बारिश भी है जो लगातार पिछले कुछ दिनों से हमारे साउथ इंडिया में देखने को मिल रही है। फिर उसके बाद जब इस बारिश की वजह से पहली लैंडस्लाइड हुई तो दोस्तों उस समय पर रात के बज रहे थे दो, जब सभी लोग सो रहे थे। तो उस दौरान दोस्तों यहाँ पर जो बोल्डर्स वगैरह हैं वो सब गिर जाते हैं, जिसकी वजह से कई सारे लोगों की यहाँ पर जान जाती है। फिर दूसरी लैंडस्लाइड भी रात में ही लगभग चार बजे एक और देखने को मिल जाती है। तो रात में ही यहाँ पे लोगों को इतनी सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पे फेस करनी पड़ी हैं, क्योंकि जैसे मैंने बोला बारिश बहुत भयंकर हो रही है दोस्तों सदर्न इंडिया में। केरला का आपने पूरा का पूरा सिचुएशन पढ़ा, उसके बाद कर्नाटका से दोस्तों खबर आ रही है जिसको पेज नंबर सेवन पे कवर किया गया है। तमिलनाडु से खबर आ रही है जिसको अगेन पेज नंबर सेवन पे कवर किया गया है। कर्नाटका में आप देख पाओगे तो अगेन भारी बारिश जो है बहुत हैवी हो रही है, जिसकी वजह से कई सारी जगह पर कर्नाटका के अंदर भी लैंडस्लाइड्स देखने को मिली हैं और जो मैसिव लैंडस्लाइड है वो रिपोर्ट करी गई है अभी मंडे को रात के समय पर यह देखने को मिला। उसके अलावा तमिलनाडु के अंदर कोयम्बटूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी भारी भरकम बारिश की वजह से दोस्तों तीन लोगों की जान जा चुकी है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। और ये ऐसा नहीं है कि पहली बार हो रहा है, देखिए हर साल का ये पूरा सिनेरियो है। बारिश की वजह से कई लैंडस्लाइड्स होती हैं, तो लैंडस्लाइड्स हमारे लिए सच में एक बड़ी दिक्कत है, बड़ी प्रॉब्लम है। तो पहले यहाँ पर इसको विस्तार से समझना होगा कि आखिरकार ये लैंडस्लाइड होती क्या है, इसके पीछे के कारण क्या है, और ख़ासकर दो ही रीजन में, क्योंकि पूरे भारत में या तो वेस्टर्न घाट्स वाला हिस्सा हो गया या हिमालय वाला रीजन हो गया, इन्हीं दो जगह पर ही दिखाई पड़ती हैं। तो आखिरकार कारण क्या है कि केवल इन्हीं दो जगह पे लैंडस्लाइड्स होती हैं, और अगर कोई सोल्यूशन हो सकता है तो कैसे हम इसको रोक सकते हैं, ये जानना ज़रूरी है। फिर एट द लास्ट अगर गवर्नमेंट ने कुछ किया है तो वो कौन कौन से स्टेप्स हैं जहाँ पर लैंडस्लाइड्स को रोकने के ऊपर फोकस किया गया है। तो इन वेरियस पॉइंट्स को टैकल करना होगा दोस्तों, तभी आप हर एक आस्पेक्ट को सही से ध्यान से समझ पाओगे। चलिए आपको बताता हूँ। तो सिंपल से अगर आपसे पूछा जाए लैंडस्लाइड्स होती क्या हैं, तो लैंडस्लाइड बेसिकली जो रॉक है, बड़ी बड़ी चट्टानें हैं, डेब्रिस है, वो सीधा नीचे गिर जाना टूटकर, वो आपकी लैंडस्लाइड कहलाएगी, जिसको बोलते हैं हिंदी में भूस्खलन।
ठीक है, अब यहाँ पे कई सारे फैक्टर हो सकते हैं। पहली बात यह ध्यान रखिए, लैंडस्लाइड में भी अलग अलग मोड्स होते हैं। Fall, topple, slide, spread, flow, ये अलग अलग प्रकार के लैंडस्लाइड्स हैं। अच्छा, ये आप देख पाएंगे, मान लो ये एक हिस्सा है जो ये पूरा पर्टिकुलर रीजन था, इतना हिस्से में फ्रैक्चर हुआ, टूट कर यहाँ पर ये सीधा नीचे गिर गया। अब नीचे जो लोग प्रेजेंट हो गए उन पर ही तो सब गिरेगा, ये उनके घर वगैरह सब बर्बाद हो जाएंगे, कई लोगों की जान जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पे लैंडस्लाइड नज़र आता है। ये हो गया यहाँ पर एकदम रॉ कॉन्सेप्ट और रॉ फोटो। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जब हम लोग बात करते हैं एक मैपिंग की, तो जो नेशनल लैंडस्लाइड ससेप्टेबिलिटी मैपिंग है, इस मैपिंग के दौरान पता यह चला है कि भारत में जो पर्टिकुलर रीजन्स हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड नज़र आती हैं वो कौन-कौन से हैं। तो एक तो यहाँ पर ये आपको हिमालयन रीजन नज़र आएंगे, ऊपर वाले हिस्से, है ना, 1.4 लाख स्क्वायर किलोमीटर तक का वो रीजन है। उसके अलावा भारत में जो दूसरा सबसे बड़ा हिस्सा है वो है 1 लाख स्क्वायर किलोमीटर का रीजन, ये है वेस्टर्न घाट्स वाला। यहीं पर केरला है जहाँ पे ये पूरा बवाल हुआ है, ठीक है, ये आपको केरला नज़र आएगा। और कर्नाटका में भी जो लैंडस्लाइड नज़र आई है दोस्तों, ऊपर जस्ट इस वाले पोर्शन में नज़र आई हैं। तो वेस्टर्न घाट्स वाला दूसरा प्रोन एरिया है जहाँ पे सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड्स देखने को मिलती हैं। तीसरा रीजन आपको यहाँ पे हमारा south east sorry north east Indian वाला रीजन देखने को मिलेगा, जो कि लगभग 1.8 लाख स्क्वायर किलोमीटर के रीजन में बताया जाता है कि सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड्स आती हैं। तो यहाँ पे अगर हम पूरे भारत के रीजन को निकालें तो पूरे भारत में जो टोटल एरिया है जहाँ पे सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड्स होती हैं, तो वो रीजन दोस्तों यहाँ पे 4.2 लाख स्क्वायर किलोमीटर के आसपास का देखने को मिल जाता है। तो ये तीन लोकेशंस दोस्तों ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे आते हैं। अब जैसे हम बात कर रहे थे टाइप्स ऑफ लैंडस्लाइड्स की, तो इसमें एक यहाँ पर फॉल टाइप हो सकता है जहाँ पे सीधा इस तरीके से जो हमारा हिस्सा है वो टूट कर नीचे गिर जाए। फिर एक हो सकता है टॉपल वाला जहाँ पे ऊपरी भाग धीरे धीरे करके खिसकता रहेगा नीचे। फिर यहाँ पे स्लाइड वाला आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। फ्लो वाला देखने को मिलेगा जहाँ पे जो हमारी मिट्टी है, रॉक्स है, उस पर बहुत ज़्यादा पानी प्रेजेंट है, जिस चक्कर में वो एकदम से बह जाता है। देन ये एक स्प्रेड वाला देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से पांच टाइप से जो हमारी लैंडस्लाइड्स हैं वो हो सकती हैं, ठीक है। ये बात आपको क्लियर हो गई। कौन से कौन से दो रीजन्स में लैंडस्लाइड सबसे ज़्यादा आती हैं वो क्लियर हो गया। लेकिन पहले ये भी जान लेते हैं कि आखिरकार जो हमारा हिमालयन रीजन है, ऊपरी वाला भाग, जैसे अभी हमने देखा था कौन सा वाला, ये वाला पर्टिकुलर पोर्शन और ये वाले पर्टिकुलर पोर्शन, दोनों में क्या फ़र्क आपको नज़र आएगा कि दोनों एरियाज़ में लैंडस्लाइड्स होती हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हिमालय रीजन की जब हम लोग बात करते हैं ऊपरी वाले हिस्से की, तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा भूस्खलन होता है वो टेक्टोनिक एक्टिविटी की वजह से होता है, क्योंकि उस पहाड़ी इलाके में दोस्तों टेक्टोनिक मूवमेंट ज़्यादा होता है। जो हमारी टेक्टोनिक प्लेट्स नीचे प्रेजेंट हैं उन मूवमेंट्स की वजह से अर्थक्वेक्स आती हैं, तो यहाँ पे भूकंप की वजह से लैंडस्लाइड सबसे ज़्यादा होती हैं।
ठीक है। उसके अलावा जो नदियाँ बह रही हैं, बहुत ही ज़्यादा एनर्जी के साथ में नदियाँ बह रही हैं दोस्तों, उसके साथ में लैंडस्लाइड्स हो जाती हैं। कई बार हैवी बारिश या हैवी स्नोफॉल की वजह से लैंडस्लाइड हो जाती हैं। तो ये तो हो गए नेचुरल फैक्टर्स, लेकिन इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे हमें इग्नोर नहीं करना होगा, इसमें बहुत सारे ह्यूमन फैक्टर्स भी हैं जिसको हम लोग बोलते हैं एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स, जिसमें लगातार डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, पेड़ों की कटाइयाँ हो रही हैं, झूम कल्टीवेशन अपना रहे हैं, एक छोटे से एरिया में कल्टीवेशन करने के बाद में, खेती करने के बाद में उस एरिया को त्याग दिया जाता है, फिर दूसरे एरिया में जाते हैं, इस तरीके से चलते रहते हैं, तो इसकी वजह से इम्पैक्ट पड़ता है। कई सारे हमारे जो पहाड़ी इलाके हैं दोस्तों, यहाँ पर पहाड़ों को काट के रोड्स बनाई जा रही हैं, तो रोड्स वगैरह जब ये बन रही होती हैं, रोड कंस्ट्रक्शन हो रहा है या दूसरे और प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शंस हो रहे हैं, उसकी वजह से भी हमको ये लैंडस्लाइड्स नज़र आती हैं। तो ये हिमालय रीजन की बात हो गई है, ध्यान रखिए इसको। अब बात आती है दोस्तों वेस्टर्न घाट्स वाले पोर्शन की। वेस्टर्न घाट में लैंडस्लाइड्स आने के पीछे का रीज़न क्या है? तो यहाँ पे पहला रीज़न है कंसंट्रेटेड रेनफॉल। हर साल मानसून की वजह से भारी भरकम बारिश देखने को मिलती है। प्लस ये बहुत ही ज़्यादा घना पहाड़ी इलाका है, वेस्टर्न घाट्स में लगातार पहाड़ियाँ आपको नज़र आएंगी और माइनिंग होती है, खनन होती है लीगल तरीके से, खनन करते हुए उस एरिया को खोखला छोड़ दिया जाता है, तो बरसात में दोस्तों वो एरिया पूरी तरह से ढहने लगता है, कमज़ोर हो जाता है। फिर बिल्कुल यहाँ पे भी एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स एक इंपॉर्टेंट रोल है। ह्यूमन फैक्टर्स भी यहाँ पर दोस्तों देखने को मिलेंगे, जैसे एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ हो गई या विंड मिल प्रोजेक्ट्स हो गए, ऐसे सेंसिटिव एरियाज़ में लगाए जा रहे हैं जहाँ पे नहीं लगाने चाहिए थे, तो उसकी वजह से इम्पैक्ट पड़ता है, है ना। प्लस यहाँ पे बहुत ज़्यादा घना वेजिटेशन है। घने वेजिटेशन का मतलब पता है क्या है? देखो होता यह है कि यहाँ पे मान लो ये पूरा ऊपरी भाग है, ठीक है, मान लो यहाँ पर ये ऊपरी हिस्सा है, नीचे लोग रह रहे हैं, अब ये पहाड़ी रीजन है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे वगैरह सब प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ की जो मिट्टी है वो बहुत पतली है, बहुत थिन है। तो बारिश हो रही है लगातार, अब मिट्टी के अंदर में आप पता है पेड़ लगा हुआ है, उसने मिट्टी के अंदर में जो है जड़ें वो फैली हुई हैं और वो जकड़ा हुआ है। मिट्टी क्योंकि यहाँ पे पतली है दोस्तों, तो वो मिट्टी होल्ड करके नहीं रख पाती है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो थिन सॉइल है वो थिन सॉइल में क्रैक्स आते हैं। उसके बाद में यहाँ पे क्या होता है, वो सॉइल सीधा नीचे ढह जाती है। तो वेस्टर्न घाट्स में ये सब रीजंस हो सकते हैं, तो ये फैक्टर ध्यान रखिए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोस्तों, दोनों के बीच में फ़र्क क्या है, देश में कहाँ कहाँ पे होता है, ये कोई हर कोई नहीं बताएगा आपको। आपके ज्योग्राफी का साथ ही साथ में एक पूरा स्टैटिक डेटा कवर हो रहा है, ठीक है, समझ गए। कारण क्या हो सकता है यह हमने जान ही लिया है। अब दोस्तों जो लैंडस्लाइड्स हैं इनके पीछे कई बार आपसे ज्योग्राफिकल टर्म में फैक्टर्स पूछ लिए जाते हैं। ज्योग्राफिकल टर्म में मतलब तीन प्रकार के ऐसे फैक्टर हो सकते हैं जिसको हम ज्योग्राफी में बोलते हैं। एक होता है जियोलॉजी, दूसरा होता है मॉर्फोलॉजी और तीसरा होता है ह्यूमन एक्टिविटी। ये तीन रीज़न है जिसकी वजह से यहाँ पर लैंडस्लाइड्स ज़्यादातर जगह पे होती है। जियोलॉजी की जब हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे बेसिकली बात हो रही है हमारे मटेरियल के बारे में।
जो अर्थ, जो रॉक वो प्रेजेंट है, हो सकता है वो चट्टान ही कमज़ोर हो, उसमें फ्रैक्चर हो जाए, फ्रैक्चर होने के बाद में सीधा यहाँ पे उसकी स्ट्रेंथ कमज़ोर हो जाएगी, वो नीचे गिर जाएगी। ऐसी दोस्तों यहाँ पे मॉर्फोलॉजी टर्म का यूज़ होता है, ये रेफर करता है हमारे उस पर्टिकुलर लैंड के स्ट्रक्चर को। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मान लीजिए कोई स्लोप है, जैसा हम लोग अभी डिस्कस कर रहे थे, है ना। अब स्लोप में पेड़ पौधे लगे थे और वो पेड़ पौधे की जड़ें फैली हुई थी। अब मान लीजिए जहाँ पे मिट्टी अच्छी खासी क्वालिटी की भी है, वहाँ पर मिट्टी जकड़ के रखी है उस पेड़ की जड़ों ने, लेकिन आपने पेड़ काट दिए, जड़ें काट दी, इंफ्रास्ट्रक्चर लगा रहे हैं उसकी जगह पर, सूखा पड़ रहा है उस जगह पर, तो दोस्तों वो जो मिट्टी है वो लूज़ हो जाएगी और लूज़ होने के बाद में सीधा यहाँ पर वो लैंडस्लाइड का एक कारण बनेगी। फिर ऐसी दोस्तों ह्यूमन एक्टिविटीज़ है, जैसे मैंने आपको बताया एग्रीकल्चर, कंस्ट्रक्शन, ये भी रिस्क बन सकता है। तो अगर आपसे तीन फैक्टर्स पूछे जाएँ तो ये तीन फैक्टर्स हैं, और अगर आपसे पूछा जाए कि दो एरियाज़ जो हैं हिमालय और वेस्टर्न घाट्स, उसमें क्या फ़र्क है, यहाँ पे कौन कौन से कारण हैं, तो वो भी आपको पता होना चाहिए, जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि क्या केवल भारत में ही लैंडस्लाइड्स होती हैं? ऐसा नहीं है दोस्तों, पूरा का पूरा जो एशिया है वो सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड्स की वजह से डैमेजेस को सफ़र करता है, और specially south east south Asian countries जो हैं, जिसमें भारत भी आता है, और इसमें इंडिया, मैंने जैसे बोला ना, सबसे ज़्यादा वर्स्ट अफेक्टेड कंट्री है लैंडस्लाइड की वजह से। हर साल इस प्रकार के जो घटनाएं हैं वो हमको देखने को मिलती हैं। क्वेश्चन ये है तो क्या हम इसको रोक नहीं सकते जब हर साल घटनाएं हो रही हैं? इसका मिटिगेशन कैसे कर सकते हैं? सबसे पहली चीज़, जो भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ चल रही हैं हमारे ऐसे एरियाज़ में जहाँ पे लैंडस्लाइड्स होती रहती हैं, आप रोड, डैम्स, इन सब चीज़ों को बना रहे हैं तो पहले उन कंस्ट्रक्शन को रोकिए, उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाइए। एक बार जांच बैठानी होगी कंस्ट्रक्शन करने से पहले कि भाई यहाँ पे इसका असर क्या पड़ेगा, है ना। दूसरा, यहाँ पे जो एग्रीकल्चर किया जा रहा है, खेती बाड़ी हो रही है स्पेशली घाटी वाले एरियाज़ में या ऐसे एरिया जहाँ पे लैंडस्लाइड्स होने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं और ये मैपिंग से पता चल जाता है, तो उसको रोकिए फटाफट, उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाइए। तो ये काम करने की ज़रूरत है। उसके अलावा मान लीजिए आपको मैपिंग से पता चलता है यहाँ पे सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड्स आती हैं, तो वहाँ पे आप लार्ज सेटलमेंट को डेवलप होने से रोकिए। ऐसा ना हो कि वहाँ पे भरपूर मात्रा में लोग प्रेजेंट हो, पूरी कॉलोनी बस जाए। नहीं करना है ऐसा, क्योंकि पता है कि यहाँ पे लैंडस्लाइड्स आएंगी तो लोगों को वहाँ पे बसने क्यों दिया जाए। लैंडस्लाइड आएगी तो किसी का नुकसान थोड़ी ना होगा वहाँ पे, अदरवाइज लोगों की जान जा रही है, ये हमारे लिए सबसे बड़ा लॉस है। तो ये दोस्तों यहाँ पर इसके कुछ मिटिगेशन फैक्टर्स हो सकते हैं। अब एक चीज़ और है, उसको करे बिना मतलब इस आर्टिकल को एंड नहीं करेंगे। क्वेश्चन यह है कि यहाँ सरकार के कौन कौन से इनिशिएटिव हैं जिस बेसिस पे हम लैंडस्लाइड्स को रोक सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। तो पहला इनिशिएटिव 2019 का है, रेलिवेंट है, आ, नाम है national landslide risk management strategy. तो एक बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रहेंसिव डॉक्यूमेंट है जो क्या करता है, लैंडस्लाइड से रिलेटेड जितने भी कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, उनको टैकल करने की बात करता है, इससे संबंधित रिस्क को कम करने की बात करता है। यहाँ पे अच्छा मैनेजमेंट प्रोवाइड करवाने की बात की है इस स्ट्रैटेजी के अंदर में, जहाँ पे मैपिंग करने की बात की है, monitoring, early warning system, awareness programme, ये सब ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाना, तो ये सब काम किया गया है ताकि इस पर्टिकुलर लैंडस्लाइड्स की वजह से होने वाला जो डिज़ास्टर है उसको रोका जा सके।
उसी प्रकार से सरकार का एक और इनिशिएटिव है जिसका नाम है L R M S, landslide risk mitigation scheme. ये जो स्कीम है दोस्तों यहाँ पर अंडर प्रिपरेशन है, जहाँ पे फोकस किया गया है कि हम फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करवाएंगे ऐसे एरियाज़ के लिए, ऐसी जगह के लिए जहाँ पे लैंडस्लाइड सबसे ज़्यादा आ रही हैं या प्रोन एरियाज़ हैं। ठीक है, तो वहाँ पे पैसा लगाया जाएगा ताकि पहले से ही इस तरीके की हम चीज़ों को डेवलप कर सकें कि वहाँ पे कोई बुरा हाल ना हो। तो डिज़ास्टर प्रिवेंशन स्ट्रैटेजी को कवर किया जाता है इसके अंदर में, ध्यान रखिए। रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया जाएगा, अर्ली वार्निंग सिस्टम लगाए जाएंगे ताकि लोगों की जान ना जाए, पहले ही पता हो कि हाँ भाई ये इस प्रकार की घटना होने वाली है। समझ गए? तो ये हो गया हमारा गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स। ये सभी चीज़ें क्यों बता रहा हूँ, इतना डिटेल से क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आप भी सोच रहे होंगे यार ये तो सब हम खुद अपनी किताब से पढ़ लेंगे, कोई भी किताब उठाकर। देखिए पढ़ना ज़रूरी है, किताब से पढ़ोगे तो अब जाके पढ़ोगे आपको वहाँ पे टाइम नहीं लगने वाला, एक ही जगह पे कवर हो गया। जिन्होंने पढ़ रखा है उनका रिविजन हो गया। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, upsc के अंदर में साल 2021 में मेंस में सीधा यहाँ पे सवाल आया है। सवाल यही है कि describe the various causes and effects of landslide. अब बताइए, सीधा क्वेश्चन यही है, लैंडस्लाइड्स के पीछे के कारण क्या है, इसका इफेक्ट क्या है, ये बताइए। प्लस आप कंपोनेंट मेंशन कीजिए of the national landslide risk management strategy. अभी तो गवर्नमेंट इनिशिएटिव में पहली स्ट्रैटेजी डिस्कस की थी, इसके कंपोनेंट्स क्या क्या है, अर्ली वार्निंग सिस्टम, ये सभी चीज़ें अभी कवर किया। तो चलिए आज आप इसका उत्तर दीजिए। तो ये 2021 का मान लो इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर रहे हो, मतलब upsc का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लिख रहे होंगे। 250 शब्दों में आपने इसका आंसर लिखना है और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहाँ पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर सबमिट कर सकते हैं। अपने आंसर को सबमिट करने के साथ साथ दोस्तों एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोग को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हैं। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हैं कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो पूरा का पूरा ग्रुप काम कर रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये तो अच्छे से क्लियर हो चुका है। ऐसे पढ़ना है आपने, केवल न्यूज़ आर्टिकल में पढ़ा दूं कि हाँ यहाँ पे लैंडस्लाइड हुई है, इतने लोगों की जान गई है और इसके पीछे कुछ ना बताऊं दोस्तों तो फिर उसका कोई वैल्यू नहीं होगा। समझ गए? तो यहाँ पे आपका टाइम जो वेस्ट हो जाता खुद से सर्च करने में, इतना कुछ पढ़ने में, वो सब चीज़ें बच गया है। तो केवल वीडियो देखिए। उसके अलावा एक और ऑप्शन है आपके पास में पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करने का। देखिए डेली बेसिस पे दोस्तों यहाँ पर आपको एक ग्रुप के अंदर में करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। एक ऐसा ग्रुप आपको यहाँ पे मिल जाता है जिसमें जितने भी यहाँ पर आर्टिकल हम डिस्कस कर रहे हैं उसके पीछे का बैकग्राउंड डेटा डिस्कस कर रहे हैं, वो सभी नोट्स यहाँ पे एक पीडीएफ में कंपाइल करके दिए जाते हैं। ऐसा पीडीएफ जो प्रिंटेबल फॉर्म में होता है, जिसका प्रिंट आउट वगैरह आप निकलवा सकते हैं।
ऐसा पीडीएफ जो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है, दोनों मीडियम के एस्पिरेंट्स के लिए हेल्पफुल रहेगा। प्लस इस ग्रुप में आपका सारा करंट अफेयर का कंटेंट सिक्योर हो जाता है, इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। सारे पीडीएफ डेट वाइज पड़े हैं, सीक्वेंस में पूरी अच्छी तरीके से वेल मैनर्ड आपको स्ट्रक्चर में देखने को मिलेगा। किसी भी तारीख का पीडीएफ उठाओ, डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट करो, अनलिमिटेड ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल है। कोई टॉपिक बहुत पुराना है, छः महीने दस महीने पहले का है, उसको सर्च करोगे सीधा आपके सामने आ जाएगा। और ये सभी चीज़ें दोस्तों यहाँ पे बहुत ही मिनिमम अमाउंट में आपको मिल जाती हैं, just four nine nine for the life time access. जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप फोर नाइन नाइन में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। और ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. वहाँ पे आपको रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को अच्छे से चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि हाँ मुझे क्या क्या यहाँ पे फ़ायदे होंगे। अपने आप को कंप्लीटली सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट आप सभी लोग यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे आते हैं दोस्तों। मेक श्योर क्या करो यार, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर लिया करो। पाँच हज़ार लाइक्स का टारगेट होता है। साथ ही साथ में आपको लेक्चर अच्छे लगते हैं, हर एक न्यूज़ में आपको यहाँ पे बता रहा हूँ जो भी चीज़ें चल रही हैं उसके बेसिस पे आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लिया करो। हमारा टारगेट है, हमारा एक मिशन है कि जल्द से जल्द हमें छः लाख सब्सक्राइबर्स पूरे करने हैं। अभी लगभग 545 के आसपास पहुँच रहे हैं, तो आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। तो मेक श्योर क्या रखें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और नोटिफिकेशन पर प्रेस करके जो ऑल वाला आइकन है उस पर ज़रूर प्रेस कर लें, तभी आपको सभी वीडियोस के प्लस जो कम्युनिटी पोस्ट पे क्वेश्चन वगैरह अपलोड हो रहे हैं उसके सभी नोटिफिकेशंस आपको प्राप्त होंगे। ना दोस्तों अगला आर्टिकल भी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। पेज नंबर सिक्स पर यह आर्टिकल प्रेजेंट है, ठीक है, जिसको हम जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के साथ में लिंक करेंगे। और आज आपको कॉन्स्टिट्यूशन के कई सारे प्रोविजंस भी यहाँ पे बताने वाला हूँ। और अभी फ़िलहाल के लिए हम इस आर्टिकल को क्यों डिस्कस कर रहे हैं, रीज़न क्या है? रीज़न यह है, यूपी उत्तर प्रदेश विधानसभा के अंदर एक बिल पास हुआ है जहां पे एंटी कन्वर्जन लॉज की बात हो रही है। दोस्तों देखो, यूपी का ऑलरेडी 2021 का ये प्रॉपर तरीके से एक लॉ है, तो उसी के अंदर में चेंजेस करे गए और चेंजेस करने के बाद में कल मंगलवार के दिन में ये उत्तर प्रदेश के विधानसभा से ये बिल पास होता है। इस बिल का नाम है Uttar Pradesh prohibition of unlawful conversion of religion amendment bill 2024। ये जो 2024 का बिल है दोस्तों, इसका मेन काम है कि कोई ज़बरदस्ती, ध्यान से सुनना, कोई ज़बरदस्ती जानबूझकर फोर्सफुली किसी का धर्मांतरण करवा रहा है या धर्म उसका बदलवा रहा है, ठीक है, तो ये अपराध है और इसको यहाँ पे सख्त से सख्त सज़ा मिलेगी जो भी ऐसे केसेस में इन्वॉल्व होगा। तो इस बिल में यही बोला जा रहा है कि अगर मान लो एक व्यक्ति किसी को धमकाता है, उस पर अटैक करता है या झूठे वादे करता है या पूरा षड्यंत्र रचता है कि हाँ भाई शादी वगैरह करेंगे, ऐसा पूरा षड्यंत्र रच लिया, उसके बाद यहाँ पर इन सब जाल में फंसा के यहाँ पर उस वेमेन को ट्रैफिक कर लिया है, यानी उसकी तस्करी हो रही है, या माइनर जो 18 से कम उम्र की बच्चियां हैं, उनके साथ में अगर कुछ ऐसा होता है तो उसको दोस्तों इसी पर्टिकुलर लॉ के तहत टैकल किया जाएगा और उसको सज़ा होगी। साथ ही साथ में यहाँ पे दोस्तों जो फ़ाइन वगैरह है वो भी चार्ज किया जाएगा, वो कितना कितना है आगे मैं आपको बताऊँगा। तो जैसे मैंने आपको बोला 2021 का ऑलरेडी हमारे पास में कानून है जिसका नाम है prohibition of unlawful conversion of religion act 2021। इसी 2021 वाले में कुछ बदलाव करके यहाँ पे बोला जा रहा है कि इसको हमने और सख्त कर दिया गया है ताकि जो यहाँ पे कन्वर्जन्स हो रहे हैं, और ध्यान रखिए केवल कन्वर्जन्स यहाँ पे सही नहीं होगा वर्ड यूज़ करना, फोर्सफुल कन्वर्जन, ज़बरदस्ती जो यहाँ पर दोस्तों कन्वर्जन किए जा रहे हैं उसको काउंटर करने के लिए पर्टिकुलर स्टेप उठाया गया। अब जैसे यहाँ पर ये बिल आया, इस बिल को पास किया गया, तो जो ओपोजिशन पार्टी है, जैसे यहाँ पे अभी के समय पर यूपी में अखिलेश यादव बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुके हैं, क्योंकि लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, सॉरी लास्ट टाइम के कंपैरिजन में सीट्स इनकी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं, तो उसके बेसिस पे इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है कि देखिए इसकी ज़रूरत नहीं है इस बिल वगैरह की, तो उसके बारे में ये बात कर रहे हैं जो पॉलिटिक्स में चलता रहता है यार, है ना। रूलिंग पार्टी कुछ भी करेगी, ऑपोजिशन उसको अपोज करेगी, ऑपोजिशन पार्टी कुछ बोलेगी, रूलिंग पार्टी उसको अपोज करेगी, हर जगह की कहानी है ये। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं फैक्ट्स की, हम बात कर रहे हैं रियलिटी की। आखिरकार यहाँ पे क्यों, पहले मैं आपको बताऊँ दोस्तों एंटी कन्वर्जन लॉज को लेकर भारत में स्थिति क्या है, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आखिरकार ये जो ये कन्वर्जन का सिनेरियो है इस पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला है, सुप्रीम कोर्ट के अलग अलग जजमेंट्स क्या बोलते हैं। फिर बात करेंगे संविधान में कन्वर्जन को लेकर क्या क्या चीज़ें मेंशन्ड है। तो ये फैक्ट्स जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए, ये आर्टिकल तो इतना काम का नहीं है, तो न्यूज़ आपको कहीं से पता चल जाएगी। अब जो पता चलना है वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वहीं से आपके क्वेश्चन बनेंगे, वही आपने लिखना होगा अगर कोई सवाल आएगा मेंस वगैरह में तो। अब दोस्तों इन सब चीज़ों की शुरुआत वैसे हो रही है उत्तर प्रदेश के इस लॉ से। तो पहले हम 2021 वाला ये जो कानून है ये डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि इसी 2021 वाले में बदलाव करके इसको और सख्त किया जा रहा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के पास में ऑलरेडी जो ये अनलॉफुल कन्वर्जन्स हो रहे हैं इसको रोकने के लिए एक्ट है। जो 2021 में कानून लेकर आया गया था इसका मेन पर्पज़ यही था कि जो रिलीजियस कन्वर्जन्स हो रहे हैं, धर्मांतरण धर्म के आधार पर ज़बरदस्ती, ध्यान रखना कुछ वर्ड यूज़ करे गए हैं, मिस रिप्रेजेंटेशन या फोर्सफुली या फिर कह सकते हैं कोअर्जन, एल्योरमेंट, लालच दे के, बहला फुसला के, फ्रॉड तरीके से अगर किसी का यहाँ पर कन्वर्जन हो रहा है तो वो अनलॉफुल कन्वर्जन कहलाया जाएगा और उस अनलॉफुल कन्वर्जन को फिर इस पर्टिकुलर कानून के माध्यम से टैकल किया जाएगा, ठीक है। और जितने भी इलीगल कन्वर्जन के अगर कोई केस आता है, मान लो नॉर्मल केस है, तो उसमें जो इंसान ने ये हरकत की है, ज़बरदस्ती कन्वर्ट करवाने की कोशिश कर रहा था, तो उसे एक से पाँच साल की सज़ा होगी और मिनिमम फ़ाइन उस पर पंद्रह हज़ार रुपये का लगेगा। लेकिन अगर वही व्यक्ति यहाँ पे, अगर मान लीजिए वो अपराधी है, और वो अगर किसी महिला को, ध्यान से रखना, अगर विक्टिम कोई महिला है, महिला का यहाँ पे धर्म बदलवाने की कोशिश कर रहा है ज़बरदस्ती, या कोई माइनर है 18 साल से कम उम्र के बच्चे का यहाँ पे कन्वर्जन करने की कोशिश कर रहा है, या फिर शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब के लोगों के कन्वर्जन करने की कोशिश कर रहा है, यानी कि अगर विक्टिम जो पीड़ित हैं वो वेमेन, माइनर या एस सी एस टी का कोई आता है, तो यहाँ पर जो व्यक्ति इनके लिए ये हरकत कर रहा था तो उस व्यक्ति को सज़ा जो है जो दी जाएगी वो बढ़ जाएगी, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो नॉर्मल कंडीशन है वहाँ पे 1 से 5 साल की जेल थी, यहाँ पे बोला गया जो जेल है वो 2 से 10 साल की हो जाएगी, 2 से लेकर 10 साल। उसके अलावा जो फ़ाइन है, मिनिमम फ़ाइन कम से कम यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये का यहाँ पे जुर्माना भी लगेगा, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो इलीगल कन्वर्जन को लेकर ये ऑलरेडी कानून था जैसे मैंने आपको बताया। अगर कोई मास कन्वर्जन करवाता है, ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा लोगों का यहाँ पे जो धर्म है वो बदलवा रहा है ज़बरदस्ती, तो ये पनिशमेंट और बढ़ जाएगी, 3 से 10 साल की हो जाएगी। उसके अलावा जो मिनिमम फ़ाइन है वो पचास हज़ार रुपये तक का हो सकता है। और मान लीजिए कोई बार बार ये अपराध कर रहा है, फेस करने के बाद ये सब चीज़ें बार बार यहाँ पे आप कह सकते हैं कि यही चीज़ें कर रहा है, कन्वर्जन्स को बढ़ावा दे रहा है और वो रिपीटेड ऑफेंडर है, तो दोस्तों यहाँ पर उसके लिए फिर एक और सख्त सज़ा दी जाएगी, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। और ध्यान रखिए, कोई भी अगर शादी होती है, ठीक है, और यहाँ पे शादी के लिए एक अनलॉफुल कन्वर्जन देखने को मिलेगा, तो शादी को यहाँ पर वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ये भी ध्यान रखना है। यानी केवल ऐसा यहाँ पे धर्म बदलवाने के लिए सब किया गया है तो वो वॉइड डिक्लेयर होगा। अब क्वेश्चन यह है, स्थिति क्या है? देखो दोस्तों, ये आर्टिकल, अब इस आर्टिकल को ध्यान से सुनना। ये आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का है, कब का है, तारीख आपको दिखेगा, बिल्कुल लेटेस्ट है, इसी साल का 2 जुलाई 2024 का, और आज है 31 जुलाई, तो आज से कुछ दिनों पहले का ये आर्टिकल है, इसी महीने का आर्टिकल है, ये कह सकते हैं। आप खुद जाके सर्च भी कर सकते हैं इसको। यहाँ पे साफ साफ क्या लिखा हुआ है, इलाहाबाद हाई कोर्ट का स्टेटमेंट है, वो ये बोलते हैं कि majority will become minority unless conversions during religious congregations is stopped. देखिए, इलाहाबाद हाई कोर्ट ये खुद मेंशन करता है कि देखिए जो ये मेजोरिटी है हमारे कंट्री के अंदर में, वो आने वाले समय पर माइनॉरिटी बन जाएगी, अल्पसंख्यक बन जाएगी, अगर हम इस रिलीजियस कन्वर्जन को नहीं रोकते हैं तो, ये बोला गया। और इसी बेसिस पे इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यहाँ पर मेंशन कर रखा है कि जो आर्टिकल 25 है हमारे संविधान का, ये ऑब्वियस ही बात है रिलीजन को बढ़ाने की ताकत देता है, रिलीजन को प्रमोट करने की ताकत देता है, ठीक है, लेकिन रिलीजन को प्रमोट करने की, उसका प्रसार करने की ताकत दे रहा है। आपको यहाँ पे रिलीजियस कन्वर्जन का जो ये कॉन्सेप्ट है ये प्रोवाइड नहीं करवाता संविधान, क्योंकि कन्वर्जन्स लास्ट ईयर्स में काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं, ऐसा यहाँ पर कोर्ट ने मेंशन किया। I hope आपको यहाँ पर इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो ये स्टेटमेंट है वो आपको समझ में आया। इलाहाबाद हाई कोर्ट का क्या है कहना रिलीजियस कन्वर्जन्स को लेकर, ये मैंने आपको बता दिया कि इसका असर सीधा हमारे देश की पॉपुलेशन पर पड़ेगा, जिस तरीके से चीज़ें चल रही हैं, अगर हमने यहाँ पर ये नहीं रोका तो। समझ गए। अब आगे आते हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट के ऑब्जर्वेशंस क्या क्या हैं, उन्होंने क्या क्या देखा रिलीजियस कन्वर्जन्स के दौरान। कोर्ट का कहना यह है कि देखिए हमारे भारतीय संविधान के अंदर में जो आर्टिकल नंबर 25 है, अब आर्टिकल 25 दोस्तों एक फंडामेंटल राइट है, आपका मौलिक अधिकार है।
जो कि यहाँ पे आपको फ्रीडम देता है। फ्रीडम ये देता है कि आप अपने रिलीजन का प्रसार कर सकते हैं, प्रमोट कर सकते हैं। कोर्ट ने क्लैरिफाई किया है कि जो प्रोपोगेशन है इसका मतलब होता है प्रमोट अ रिलीजन, यानी कि आप केवल अपने रिलीजन को, अपने धर्म को प्रमोट कर सकते हैं। ये ताकत तो आपको आर्टिकल 25 से मिलती है, लेकिन आप इसी आर्टिकल के 25 का यूज़ करके किसी को कन्वर्ट नहीं करवा सकते। ये यहाँ पे अपराध कहलाएगा फिर, ज़बरदस्ती आप कन्वर्ट करवा रहे हैं, क्योंकि आपको ताकत है कि केवल आप अपने रिलीजन को प्रमोट करें, प्रसार करें, फॉलो करें जो आपको फॉलो करना है, लेकिन आप कन्वर्ट नहीं करवा सकते। ये ताकत आपको आर्टिकल 25 से नहीं मिलती। समझ गए? ये बात कोर्ट ने बोली। बाकी आपको बता ही दिया है, कोर्ट ने बोला है मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन जो है इंडिया के अंदर में वो माइनॉरिटी बन जाएगी अगर हमने इन चीज़ों को नहीं रोका तो। कोर्ट ने यह भी नोट किया है कि जो अनलॉफुल अवैध कन्वर्जन्स हो रहे हैं, पर्टिकुलरली यहाँ पर शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स में वो सबसे ज़्यादा है, या इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज इंडिविजुअल जिनकी यहाँ पर आर्थिक स्थिति सही नहीं है, उनके साथ में कन्वर्जन्स पिछले कुछ समय पर यूपी के अंदर तेज़ी से इंक्रीज़ हुए हैं। कोर्ट ने रिकमेंड किया है कि जितने भी रिलीजियस कॉन्ग्रीगेशंस हैं, जितनी भी ये प्लेसेस हैं जहाँ पे कन्वर्जन्स हो रहे हैं, उन सबको तुरंत रोका जा सके, जितने भी ये ग्रुप्स बेसिकली उनको रोका जा सके। अब क्वेश्चन ये है कि रिलीजियस कन्वर्जन को लेकर क्या कोई बात हमारे संविधान में मेंशन्ड है, कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस हैं इससे रिलेटेड? चलिए बात करते हैं, अगर है तो क्या है वो। तो दोस्तों हमारे फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं तो आर्टिकल 12 से 35 तक सभी फंडामेंटल राइट्स हैं। इसमें आपका आर्टिकल 25 भी, आर्टिकल 26 भी आता है और आर्टिकल 27 से लेकर 30 तक सारे फंडामेंटल राइट्स हैं। लेकिन आर्टिकल 25 क्या बोलता है? आर्टिकल 25 आपको गारंटी देता है फ्रीडम ऑफ कंसाइंस की। आपके पास में हक है कि आप खुलकर जो रिलीजन प्रैक्टिस करना चाहते हैं, जिस रिलीजन को फॉलो करना चाहते हैं, कर सकते हैं। आपका खुद का अधिकार है, संविधान से मिल रहा है, उसका प्रसार कीजिए, प्रमोट कीजिए जितना आपको प्रमोट करना है, लेकिन यहाँ पे आप ये कन्वर्जन नहीं करवा सकते। आर्टिकल 25 ये कन्वर्जन की ताकत नहीं देता। ठीक है, पहली चीज़ ये हो गया। फिर आर्टिकल 26 की बात करेंगे। आर्टिकल 26 हर एक यहाँ पर जो रिलीजियस डिनोमिनेशन है उनकी बात करता है, ठीक है, कि वो अपने खुद के जो रिलीजियस अफेयर्स वगैरह है वो यहाँ पर मैनेज करें। फिर उसके बाद आर्टिकल 27 से लेकर 30 तक देख पाएंगे, अगेन यहाँ पर भी कई सारे प्रकार के फ्रीडम मिलते हैं कि भाई रिलीजियस अफेयर्स को मैनेज करने की ताकत मिलती है, है ना। आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, पैसों का सपोर्ट कर सकते हैं किसी भी रिलीजन को, या किसी भी रिलीजन का जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है वो एडमिनिस्टर कर सकते हैं, सेटअप कर सकते हैं। ये सब ताकतें हैं, लेकिन यहाँ पे कहीं पर भी कन्वर्जन की बात नहीं हुई है दोस्तों, ध्यान रखिएगा इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपसे घुमा के बन सकता है। अब सवाल यहाँ पर यह है कि इतना कन्वर्जन के बारे में डिस्कशन हो ही चुका है, तो क्या इतिहास में कोई केस नहीं हुए? कब से हो रहा है कन्वर्जन? क्या ये नया कॉन्सेप्ट है? दोस्तों नया कॉन्सेप्ट नहीं है, कन्वर्जन लॉज बहुत समय से आ रहे हैं, मतलब कन्वर्जन बहुत पहले से हो रहा है। यहाँ पर आप देख पाओगे देश की आज़ादी से पहले के भी कई सारे नियम है। जो प्रिंसली स्टेट हुआ करते थे, राजा राजा रजवाड़े जहाँ पे हुआ करते थे, उन्होंने भी कई प्रकार के कन्वर्जन लॉज पास किए हैं। आगे उसके बारे में डिस्कशन करूँगा, ध्यान से सुनते हुए चलना क्योंकि लास्ट में क्वेश्चन भी दूंगा मैं इसका।
अब यहीं पर दोस्तों रिलीजियस कन्वर्जन को लेकर सुप्रीम कोर्ट के कुछ केसेस हैं, ज़रा उन केसेस को एक बार देख लेते हैं। तो एक केस है 1977 का, Rev Stanislaus versus state of Madhya Pradesh. ये केस है जहां पर दोस्तों एंटी कन्वर्जन लॉज को सुप्रीम कोर्ट ने सपोर्ट किया है कि भाई कन्वर्जन को रोकने के लिए जो कानून है वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट इस नियमों के सपोर्ट में आया और ये सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोला कि आर्टिकल 25 क्लॉज 1 आपको कन्वर्ट करने की ताकत नहीं देता, आपको केवल ताकत देता है कि आप अपने रिलीजन को प्रमोट कर सकें। फिर ऐसे दोस्तों 1995 फिर 2000 में दो केसेस हुए। 1995 का एक केस है Sarla Mudgal versus Union of India, फिर साल 2000 का केस है Lily Thomas versus Union of India. यहाँ पर भी दोस्तों जो कन्वर्जन हो रहा है, स्पेशली यहाँ पर कई बार कन्वर्जन हो रहा है इस्लाम के अंदर में सोनली फॉर प्रैक्टिसिंग पॉलीगैमी, इसको इनवैलिड डिक्लेयर किया गया, यानी कि एक से ज़्यादा शादी करने के लिए ही केवल कन्वर्जन कर लिया जाए दूसरे धर्म में, तो दोस्तों यहाँ पर उसको इनवैलिड डिक्लेयर किया गया इन पर्टिकुलर केसेस में। फिर यहाँ पर आता है साल 2010 का case, M Chandra versus M Thangamuthu and another, ये 2010 का केस है। फिर ऐसे दोस्तों 2011 का केस है ग्राहम स्टेन्स केस, जिसमें यहाँ पर मेंशन किया गया है कि भाई कोई भी जस्टिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है for converting someone through force, provocation और इंसाइटमेंट। कहने का मतलब है ज़बरदस्ती किसी को कन्वर्ट किया है और आप वहाँ पे चीज़ों को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको सही ठहराने की कोशिश कर रहे हैं, तो ऐसा कभी नहीं होगा। तो ये सुप्रीम कोर्ट के खुद के जजमेंट से जो मैंने यहाँ पर आपको पढ़ा दिया है। अब सवाल यह है कि भारत में एंटी कन्वर्जन लॉज को लेकर स्थिति क्या है, ये तो हमने डिस्कस नहीं किया, केवल यूपी के लॉ के बारे में बात किया है। वैसे अगर आप देख पाओगे तो कई सारे स्टेट्स दोस्तों ऐसे एंटी कन्वर्जन लॉज पर काम कर रहे हैं। तो एंटी कन्वर्जन लॉज की जब बात होती है तो इंडिया के अंदर में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो लंबे समय से यहाँ पर इस तरीके से कई सारे लॉज लेकर आए गए जहाँ पे ज़बरदस्ती फोर्सफुली कन्वर्जन को रोकने की बात की है। अगर आप इतिहास देखते हैं तो देश की आज़ादी से पहले यानी प्री इंडिपेंडेंस एरा, देश की आज़ादी से पहले कई सारे राजा रजवाड़ों के जो राज्य थे उन्होंने एंटी कन्वर्जन लॉज को यहाँ पे पास किया, ऐसे लॉज लेकर आए जहाँ पे जो मिशनरीज एक्टिविटीज़ चल रही थी, कन्वर्जन्स हो रहे थे क्रिश्चियनिटी के अंदर में, उनको रोका गया। एग्जाम्पल, अब उदाहरण है जैसे 1936 का रायगढ़ स्टेट कन्वर्जन एक्ट, 1942 का Patna freedom of religion act, 1945 का सरगुजा स्टेट एपोस्टेसी एक्ट, 1946 का Udaipur state anti conversion act, ये सब देश की आज़ादी से पहले लेकर आए गए ऐसे कन्वर्जन्स को रोकने के लिए। फिर दोस्तों केवल यहाँ पे मामला नहीं रुकता है, देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बाद यहाँ पे कई सारे और लॉज लेकर आए गए, लेकिन देश के स्तर पर ये सही से लागू नहीं हो पाया। ठीक है, यानी कि हमने कोशिश की थी पूरे देश के स्तर पर सेंट्रल लेवल पर लेकर आया जा सके, बट वो चीज़ें बार बार फेल होती हुई नजर आई और आज भी सेंट्रल लेवल पर ऐसा लॉ नहीं नजर आएगा। अपने अपने स्टेट्स के ये कानून हैं, जैसे उत्तर प्रदेश का है, ऐसे कई सारे और राज्य, हरियाणा का है, उनके खुद के अपने कानून हैं, खुद से बनाए उन्होंने।
ठीक है, तो इतने सारे फेलियर्स होने के बाद, क्योंकि स्टेट सॉरी देश के स्तर पर ये बार बार नहीं हो पाया, बार बार जितने बिल आए सब फेल हो गए, तो अलग अलग राज्य सरकारों ने खुद से खुद अपने एंटी कन्वर्जन लॉज बनाने शुरू किए। और स्टेट लेवल पर जो एंटी कन्वर्जन लॉ की शुरुआत हुई दोस्तों वो ओडिशा से हुई। ओडिशा में 1967 में ऐसा लॉ लेकर आया गया और 1967 में ओडिशा हमारे देश का पहला राज्य बन चुका था जिन्होंने रिलीजियस कन्वर्जन को रोकने के लिए ऐसा कानून को इंट्रोड्यूस किया। फिर उसके बाद मध्य प्रदेश हुआ दोस्तों दूसरा स्टेट 1968 में, इन्होंने यहाँ पर अपना खुद का एक बिल लेकर आए जहाँ पे कन्वर्जन एक्टिविटीज़ को रोकने की बात की गई। फिर मध्य प्रदेश के बाद 1978 में अरुणाचल प्रदेश, देन 2003 में गुजरात, 2000 एंड 2006 में छत्तीसगढ़, कई बार कोशिशें हुई। फिर Rajasthan, then Himachal Pradesh, then Tamil Nadu, then Jharkhand, then Uttarakhand, then Uttar Pradesh and then Haryana. Latest Haryana का आपको देखने को मिलेगा 2022 का, जहां पे फोकस किया जा रहा है एंटी कन्वर्जन्स को रोका जा सके। कर्नाटका में भी बिल लेकर आया गया था बट वो बिल ही रह गया, ये आपको पता होगा। अब क्वेश्चन यह है कि यहाँ पर केंद्र सरकार का स्टैंड क्या है, केंद्र सरकार क्या बोल रही है। तो दोस्तों जो हमारा होम अफेयर्स मिनिस्ट्री है यानी कि गृह मंत्रालय, तो गृह मंत्रालय ने अपना एक एफिडेविट में सुप्रीम कोर्ट के अंदर में ये मेंशन किया कि देखिए जो राइट टू रिलीजन है, ठीक है, राइट टू रिलीजन में आप राइट टू कन्वर्ट जैसी चीज़ों को ऐड नहीं कर सकते। राइट टू कन्वर्ट यहाँ पे कहीं पे भी अधिकार नहीं मिलता है, वो भी ज़बरदस्ती फोर्सफुली, कोई अपनी मर्जी से चेंज कर रहा है ठीक है, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। बाकी केंद्र सरकार की अभी कोई क्लैरिफिकेशन भी नहीं है कि अगर अब वो खुद का अपना स्पेशल लॉ लाएंगे या नहीं लाएंगे, क्योंकि कई बार पिटीशन डाला गया है, रिक्वेस्ट की गई है कि देश के स्तर पर ऐसा लॉ लाकर आना चाहिए, बट उसके ऊपर कोई ज़्यादा जानकारी हमारे पास में है नहीं। चलिए एक और क्वेश्चन मैं आपको मेंस का देता हूँ, उसको भी आप अटैम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा सा अपना पॉइंट ऑफ व्यू लिख सकते हैं, पॉइंट ऑफ व्यू आपका कुछ भी हो सकता है, आप इस लॉ के फेवर में भी हो सकते हैं, अगेंस्ट में भी हो सकते हैं, जो भी बात हो। तो उसके बेसिस पे यहाँ पे अगर आप देख पाओगे तो ये मेन्स क्वेश्चन है। क्वेश्चन यहाँ पर है comment on anti conversion laws in India. तो भारत के अंदर में, भारत में स्पेशली जो धर्मांतरण विरोधी कानून है, इस पर टिप्पणी कीजिए। पंद्रह अंक का ये सवाल है और ढाई सौ शब्दों में आपने इसका उत्तर लिखना है। सबमिट कहाँ पे करना है ऑलरेडी बता दिया है जब मैंने आपको पहला यानी पिछले वाले आर्टिकल में क्वेश्चन दिया था। टेलीग्राम पर जाके सर्च बॉक्स में आप उसको टाइप करके ये आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये हुआ हमारा आर्टिकल समाप्त। देखा आपने, केवल आर्टिकल पढ़ना ज़रूरी नहीं है, इसके पीछे का बैकग्राउंड डेटा पढ़ना ज़रूरी है। तो अभी जो यहाँ पे 2021 वाले कानून में बदलाव करके, अमेंडमेंट करके नया बिल लेकर आया गया है, पास किया गया है, इसमें सज़ा बढ़ा दी गई है। जैसे वहाँ पे तीन से दस साल तक की सज़ा थी, यहाँ पे बीस साल तक के यहाँ पर जेल बोल दी गई है। जो फाइन है वो यहाँ पे पहले स्टार्टिंग में कम कम है तो उसको बढ़ा दिया गया है। तो वही कुछ चीज़ें जैसे मैंने बोला ना, सख्त कर दिया गया है कानून को यहाँ पे, स्पेशली जो एंटी कन्वर्जन लॉ है। क्लियर हो गया दोस्तों? चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर।
ना दोस्तों, अगला आर्टिकल हमारा पेज नंबर 14 पे प्रेजेंट है, इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ से लिंक कर सकते हैं। पंजाब के अंदर में 41 डेथ हुई हैं इस साल H one N one virus की वजह से, इस वजह से चर्चाओं में। एच वन एन वन दोस्तों ध्यान रखिए इन्फ्लुएंजा ए टाइप का वायरस है। वैसे ये केवल पंजाब की मृत्यु है 41, इसमें अगर और भी मृत्यु मिला दिए जाएँ, गुजरात में 27 हुई हैं, हरियाणा में 26 हुई हैं। हेल्थ मिनिस्ट्री के डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ पर आप देख पाएंगे तो एक हज़ार पाँच सौ तिरसठ हुई हैं दिल्ली के अंदर में, मोस्ट नंबर ऑफ केसेस नजर आए। तो ऐसे कई सारे केसेस यहाँ पे नजर आए हैं एच वन एन वन के, जिसको देखते हुए हेल्थ मिनिस्ट्री ने गाइडलाइन प्रोवाइड करवाई है कि भाई इस H one N one, H one N one basically swine flu भी इसको बोलते हैं हम। आपको पता होगा साल 2009 का समय जब स्वाइन फ्लू फैला था, एक डर बैठ गया था लोगों में कि स्वाइन फ्लू फैल रहा है। स्वाइन बेसिकली एक वर्ड है जो कि पिग यानी सुअर से रिलेटेड है, तो उसी से यहाँ पर बीमारी फैलती है। तो ऐसे कई केसेस नज़र आए इस साल हमारे देश में अलग अलग स्टेट से। तो इसी को देखते हुए हेल्थ मिनिस्ट्री ने गाइडलाइन जारी की है ना, लैबोरेटरी के अंदर में इसके बारे में डायग्नोसिस करने के लिए बोला, इन्फेक्शन कंट्रोल करने के लिए, प्लस इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए कई सारी बातें बोली हैं कि भाई आप प्रॉपर तरीके से हाथ धोइए, अगर आपके आसपास कोई ऐसे केसेस हैं आपको दिख रहे हैं तो अपने आप को साफ़ सफाई रखना ही यहाँ पर एक सबसे बढ़िया स्टेप हो सकता है। ना भीड़ में जाइए, किसी से मिलिए जुलिए मत, क्योंकि कोविड की तरह ही यहाँ पर यह भी फैलता है स्वाइन फ्लू। किसी ने छींक दिया है ना, उसके ड्रॉपलेट्स के कॉन्टैक्ट में सामने वाला व्यक्ति आ जाता है तो ऑब्वियसली बात है उसको भी ये स्वाइन फ्लू हो जाएगा। कफिंग, स्नीविंग, ये सब चीज़ें अगर ऐसे हो रहा है किसी इंसान को और उस एरिया में स्वाइन फ्लू है तो उस एरिया में जाने से बचिए, क्राउडेड प्लेसेस में जाने से बचिए। ये बात यहाँ पर इस गाइडलाइन के दौरान में मेंशन की गई है। नाउ अब ऑब्वियस सी बात है आर्टिकल में जो ये चीज़ें प्रेजेंट है ये एग्जाम में डायरेक्टली हेल्प नहीं करेंगी, लेकिन आपको देखने को मिलेगा कि हाँ न्यूज़ में एच वन एन वन चर्चाओं में है। तो एच वन एन वन है क्या, इसके कॉजेज़ क्या हैं, सिम्टम्स क्या हैं, ये बेसिक फैक्ट पता होने चाहिए क्योंकि प्रीलिम्स में यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। इवन upsc ने एच वन एन वन को लेकर सवाल पूछा हुआ है ऑलरेडी, सवाल मैं आपको बताऊंगा आगे, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं एच वन एन वन इन्फ्लुएंजा की। तो हाईली कॉन्टेगियस रेस्पिरेटरी डिजीज़ है दोस्तों, खासकर सुअरों में फैलती है, फिर सुअरों से इंसानों में फैलती है, और इसको हम कई बार स्वाइन फ्लू का नाम भी देते हैं, ध्यान रखिए। और कारण क्या है? कारण है इन्फ्लुएंजा वायरस। जैसे एच वन एन वन है ना, ये क्या करता है, हमारे सेल्स को इन्फेक्ट करता है, नोज, थ्रोट, लंग्स को स्पेशली सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। सिम्टम्स की बात करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी तेज़ बुखार आता है, कफ होने लगेगा, थ्रोट ख़राब होने लगेगा, शरीर में दर्द होगा, सर में दर्द होगा, ठंड लगेगी, घबराहट होगी, डर लगेगा, डायरिया या वॉमिटिंग जैसी चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं जब भी ये स्वाइन फ्लू होगा। तो ये कुछ लक्षण नज़र आ सकते हैं।
बाकी बच्चों में अगर हम देखेंगे तो बच्चों में यहाँ पर कुछ और प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, है ना। इस तरीके से कई सारी जो मेंटल स्टेटस वगैरह है वो भी बिगड़ सकता है, डिहाइड्रेशन हो सकता है, ऐसे सीवर डिजीज़ के कई सारे यहाँ पर जो साइन है वो नज़र आते हैं। दोस्तों साल 2009 जैसे मैंने आपको बताई था एच वन एन वन जो वेरिएंट है ये काफ़ी ज़्यादा फैल रहा था ह्यूमंस के अंदर में और पहली बार ये फैलना शुरू हुआ। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एच वन एन वन को पैंडेमिक डिक्लेयर कर दिया था साल 2009 के अंदर में। इतनी भयानक बीमारी यहाँ पर ये देखने को मिलती है स्वाइन फ्लू, ठीक है। अब जैसे हमने बोला कि ये जो एच वन एन वन है ये कौन सा वायरस है, इन्फ्लुएंजा ए वायरस, ठीक है। क्योंकि तो इन्फ्लुएंजा वायरस कौन से होते हैं ध्यान रखिए दोस्तों, इन्फ्लुएंजा एक वायरल इन्फेक्शन है जो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को सीधा इम्पैक्ट करता है या अटैक करता है। और जो ह्यूमन इन्फ्लुएंजा वायरस होते हैं ये सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस होते हैं, ठीक है। आपके आरएनए को यहाँ पर ये सीधा इम्पैक्ट करते हैं। अब नहीं, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस देखने को मिलेंगे आपके बॉडी में, सेल से चिपक जाएंगे और सेल से चिपकने के बाद में सीधा मल्टीप्लाई होना काम करेंगे। तो क्वेश्चन बन सकता है ये आरएनए वायरस है या कौन सा वायरस है, तो ध्यान रखिए ये बिल्कुल आरएनए वायरस है। अब बात आती है इन्फ्लुएंजा की, तो इन्फ्लुएंजा में दोस्तों चार प्रकार के वायरस होते हैं, influenza A B C D. अभी हम एच वन एन वन की बात कर रहे हैं ना, तो वो इन्फ्लुएंजा ए टाइप का वायरस है, ध्यान रखिए। तो ये जो टाइप है इनमें टाइप ए वाला अगर आप वायरस देखते हैं दोस्तों, तो इस टाइप ए के अंडर में भी कई सारे और सब टाइप्स आते हैं। क्वेश्चन ये है कि हम एच वन एन वन बोल रहे हैं तो एच और एन का मतलब क्या है? एच का मतलब है यहाँ पर हेमाग्लूटिनिन और दूसरा एन का मतलब है न्यूरामिनिडेस, ठीक है। इन्हीं के कॉम्बिनेशंस को ये प्रोटीन्स आपको देखने को मिलेंगे on the surface of the virus. इन्हीं के बेसिस पे इन्हीं के कॉम्बिनेशंस को यहाँ पे नाम दिया जाता है, जैसे H one N one, H three N two, ये सब आपके इन्फ्लुएंजा वायरसेस यहाँ पे नजर आएंगे, ठीक है। तो टाइप ए वाले जो वायरस होते हैं इनसे कई बार पैंडेमिक्स फैल जाते हैं, बड़ी बड़ी बीमारियाँ फैल जाती हैं जैसे कोविड। उसके अलावा इन्फ्लुएंजा बी वायरस जो होते हैं इनको इनके कोई दूसरे प्रकार नहीं होते, जैसे टाइप ए में अलग अलग प्रकार होते हैं, सब टाइप्स होते हैं, वैसे टाइप बी के सब टाइप्स नहीं होते, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके अलावा जो इन्फ्लुएंजा टाइप सी वाला वायरस है ये बहुत कमी से देखने को मिलता है, इसके बहुत थोड़े मोड़े इन्फेक्शन इन्फेक्शंस देखने को मिलेंगे, है ना। तो ऐसे यहाँ पर टाइप डी वाला वायरस है, टाइप डी वाला जो है स्पेशली जो गाय भैंस हैं उनको ज़्यादातर अफेक्ट करता है। इंसानों में यहाँ पर कोई ऐसा इन्फेक्शन देखने को नहीं मिलता टाइप डी का, तो वो भी यहाँ पर आपको नजर आएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, upsc का एक क्वेश्चन था, क्वेश्चन मैं <laughs> यहाँ पे लगा नहीं पाया हूँ और नीचे वैसे मैंने लाया था, कोई बात नहीं, लेकिन आप खुद भी एक बार चेक कर सकते हैं अगर आपको डाउट हो मेरी बात पे तो। तो साल 2015 का upsc का पेपर ओपन कीजिएगा प्रीलिम्स का, और क्वेश्चन वहाँ पर लिखा हुआ होगा कि H one N one virus कभी कभी न्यूज़ में देखने को मिलता है, बताइए कौन सी बीमारी से ये एसोसिएटेड है, एड्स, बर्ड फ्लू, डेंगू या स्वाइन फ्लू। तो सिंपल सी बात है, option number D swine flu से यहाँ पर ये रिलेटेड है, ठीक है, क्योंकि अभी हमने बात की ना एच वन एन वन को हम स्वाइन फ्लू के नाम से भी जानते हैं। क्लियर हो गया, चलिए आगे आते हैं। फिर दोस्तों एक आर्टिकल यह है, इसमें ज़्यादा बैकग्राउंड डेटा नहीं है, मतलब बैकग्राउंड डेटा कुछ भी नहीं है। हाँ, एक न्यूज़ आप पढ़ सकते हैं, आने वाले समय पर इस पर आर्टिकल्स वगैरह ज़रूर से लिखे जा सकते हैं। जो अब की बार बजट आया 2024 का, इससे ज़्यादातर लोग नाराज़ ही रहे।
खुश नहीं थे लोग, चाहे वो रूलिंग पार्टी के हों, ठीक है, मतलब रूलिंग पार्टी के सपोर्टर्स हों, चाहे वो अपोजिशन पार्टी के सपोर्टर हो, कोई भी यहाँ पर खुश नहीं है इस बजट से। अब दोस्तों यहाँ पर इस बजट 2024 में एक और चीज़ जो सही नहीं हुई है वो ये है कि जो हमारी लैब केमिकल्स होते हैं लैबोरेटरीज़ के अंदर में, मान लो केमिस्ट्री की लैब है, उसमें कई सारे केमिकल्स का इस्तेमाल होता है, तो उस केमिकल पे कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी गई, 150% कस्टम ड्यूटी कर दी गई। और पता लास्ट टाइम ये कस्टम ड्यूटी केवल 10% थी। आप 10% से बढ़ाकर 150% कैसे कर सकते हैं? इसका मतलब पता है क्या है? कई सारे जो यहाँ पर लैब ओनर्स हैं उनका कहना यहाँ पर यह है कि ये जो केमिकल हमें जो पहले एक लाख रुपए का पड़ रहा था वो अब हमें ढाई लाख रुपए का पड़ेगा। और एक तरफ हम रिसर्च को बढ़ावा देने की बात करते हैं तो हमारे लैब केमिकल्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए, और यहाँ पे इस तरीके से होगा तो लैब्स बंद हो जाएंगी। यहाँ पे बात हो रही है जो इम्पोर्टेड केमिकल हैं, रीएजेंट हैं, एंजाइम हैं, ये सब यहाँ पे लैबोरेटरी केमिकल के अंडर में आते हैं और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं एक्सपेरिमेंट्स के लिए, रिसर्च के लिए, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन ये एक्सपेंसिव हो सकते हैं बहुत ज़्यादा। जो एक लाख रुपए का पड़ रहा था वो ढाई लाख का हो जाएगा, ऐसा यहाँ पे आर्टिकल में मेंशन किया जा रहा है। इवन यहाँ पे कई सारे और भी जो इस तरीके से लैब ओनर्स हैं उन्होंने ट्विटर पर इसके बारे में जिक्र किया। उन्हें पहले लगा यार कि मैं चेक कर रहा था और जैसे मैंने यहाँ पर डेढ़ सौ परसेंट देखा कस्टम ड्यूटी की लगाई गई है लैब केमिकल्स पे, मैंने सोचा मिसप्रिंट हो गया हो गया होगा, और मिसप्रिंट होने के नाते यहाँ पर उन्होंने दूसरे आर्टिकल्स देखे, सब जगह डेढ़ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे ये सब लोग, ज़्यादातर लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो गए, उनके खुद के स्टेटमेंट है कि हम सब ये सोच रहे थे कि मिसप्रिंट हो गया है, लेकिन ये कुछ कोई मिसप्रिंट नहीं है, डेढ़ सौ परसेंट का कस्टम ड्यूटी यहाँ पे लगा दिया गया है इन लैब केमिकल्स पर, ये यहाँ पे बोला जा रहा है। फिर उसके बाद मेंशन किया जा रहा है, देखो कुछ साल से यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, कई सालों से जो public funded research and development organisation है, गवर्नमेंट फंडेड जो आर एंड डी ऑर्गेनाइजेशन है, इनके पास में एक स्पेसिफिक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, और ये अगर इनके पास में सर्टिफिकेट है, ये सर्टिफिकेट कहाँ से मिलेगा? Department of scientific and industrial research से। अगर आपके पास में सर्टिफिकेट है तो आपको यहाँ पर इन कस्टम ड्यूटी से छूट मिल जाएगी, ठीक है। ये भी यहाँ पर चीज़ ऐड करी गई है, ध्यान रखिएगा। तो ये भी एक सिचुएशन है जो इसमें आपके उसके बारे में पता होना चाहिए। चलिए आगे आते हैं, चलते हैं एडिटोरियल डिस्कशन पर। ना दोस्तों एडिटोरियल डिस्कशन पे आएंगे, पेज नंबर नाइन पर एक बेहद बहुत ही ज़्यादा बेहद इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आपको देखने को मिलेगा। जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के सेक्शन से आप लिंक कर पाएंगे। बात हो रही है लीगल एडवाइजरी काउंसिल के बारे में, एक नई बॉडी का रिकमेंडेशन दे रहे हैं। यहाँ पर दो राइटर हैं, एक का नाम है जीएस वाजपेयी, दूसरे हैं अंकित कौशिक।
यहाँ पे जो जी एस वाजपेयी हैं, वाइस चांसलर हैं नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली के। उसके अलावा अंकित कौशिक की जब बात करते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली के। तो उन्होंने यहाँ पर थोड़े रिकमेंडेशन दिए हैं गवर्नमेंट को कि क्या-क्या करना चाहिए लॉज को इम्प्रूव करने के लिए। तो क्या है राइटर के पॉइंट ऑफ व्यूज़, आइए अच्छे से हर एक चीज़ को समझने की हम लोग कोशिश करेंगे। बढ़िया एडिटोरियल है। उसके अलावा दूसरे एडिटोरियल को देखोगे तो वो काम के नहीं, उसमें पॉलिटिक्स वाले गेम खेल रहे हैं, ब्लेम गेम चल रहा है इधर उधर। दोस्तों उन आर्टिकल से बहुत ज़्यादा बचा करो, मैं आपको हमेशा बोलता हुआ नजर आया हूँ। वो आपको फ़ायदा तो कभी नहीं करेंगे, लेकिन एग्जाम के लिए प्रिपेयर करो तो आपको नुकसान ज़रूर करेंगे। सही बात है ये। कई बार नीचे लोग कमेंट सेक्शन में बोलते हैं सर पॉलिटिक्स की न्यूज़ कवर करा करो, एंटरटेनमेंट होता है। तो यार यहाँ पे एंटरटेनमेंट के लिए आप आ रहे हो तो ये गलत जगह है। फिर यहाँ पर एंटरटेनमेंट नहीं करना है ना, हम लोग पढ़ रहे हैं upsc के लिए, तो एंटरटेनमेंट के लिए कुछ चीज़ें पढ़नी है तो आप दूसरे चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे बहुत सारी पॉलिटिक्स हो रही है। आप खुद से यहाँ पर अगर पढ़ना चाहें तो पॉलिटिक्स को पढ़ सकते हैं, कोई बात नहीं, सही है। अब पॉलिटिकल साइंस जो आप पढ़ रहे हैं, है ना, इंडियन पॉलिटी पढ़ रहे हैं, वो डिफरेंट है। ये जो करंट समय का स्ट्रक्चर चल रहा है, पॉलिटिक्स जो चल रही है यहाँ पर, जो मतलब आप देख पाएंगे स्टेट स्टेटमेंट बाजी जो चलती है ना, वो काम की नहीं होती। और हमारे न्यूज़पेपर में आजकल स्टेटमेंट बाजी बहुत ज़्यादा कवर हो रही है, कुछ रेलिवेंट खबरों को छोड़कर। अगर कुछ फैक्चुअल और डेटा इसमें इंक्लूड कर दिया जाता है, कुछ और रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन इंक्लूड कर दी जाती हैं, तो ज़्यादा बेहतर हो सकता है वैसे। लेकिन कोई बात नहीं, चलता है। कई सारे लोग यहाँ पर इसके लिए न्यूज़पेपर पढ़ते भी हैं। ऑब्वियसली बात है, आप केवल एग्जाम के लिए तो तैयार नहीं करेंगे ना, ये सभी के लिए है। ये तो चाहे एग्ज़ाम के लिए कोई तैयारी कर रहा हो ना कर रहा हो, सबके लिए अखबार बनाया गया है, सभी लोग पढ़ रहे हैं। तो हमें तो खैर अपने एग्ज़ाम के लिए काम की चीज़ें निकालनी है। तो भाई दो राइटर हैं, क्या है इनके पॉइंट ऑफ व्यूज़, चलिए जानते हैं। आप ना बहुत ध्यान से चीज़ों को सुनो, ईयरफोन लगा रखे हैं जैसे भी आप सुन रहे हो तो आप बहुत ध्यान से चीज़ों को सुनते हुए चलना। मैं हर एक चीज़ point to point paragraph wise explain करता चलूँगा। राइटर बोलते हैं कि अब की बार जो नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी बीजेपी पार्टी, इनकी सरकार बनी तो सही, लेकिन पहले जितनी मजबूती से नहीं बनी। लास्ट टाइम इनके पास में प्रॉपर मेजोरिटी थी और अब की बार केवल 240 सीट आई हैं बीजेपी की। तो कुछ और सीट्स का सपोर्ट मिला, टीडीपी का सपोर्ट मिला, बीजेडी का सपोर्ट मिला, सॉरी आरजेडी का सपोर्ट मिला, तो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ का सपोर्ट मिला। और उस सपोर्ट के माध्यम से जो दोस्तों यहाँ पे सरकार बनकर आई है, तो ये बनकर आई है कोएलिशन गवर्नमेंट। हालांकि ये भी फैक्ट है कि हाँ, बीजेपी अभी भी दोस्तों पूरे देश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, क्योंकि अगर आप कांग्रेस को देखोगे तो केवल निन्यानवे सीट्स उन पे, जबकि एनडीए के पास में 240 सीट्स हैं, इनकी अपनी खुद की 240 सीट्स हैं। तो बहुमत में अभी भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा आगे है, इसको हम यहाँ पे नकार नहीं सकते, ये फैक्ट है। अब राइटर बोलते हैं फिर भी प्रॉब्लम कहीं कई सारी जगह पर हुई है, और कई सारी जगह पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या हुई है कि सरकार को लीगल मैटर्स पर कोई लीगल कंसिस्टेंसी का प्रोसेस ही नहीं है।
कहने का मतलब राइटर बोलते हैं अगर बीजेपी गवर्नमेंट को लॉस हुआ है अब की बार, तो वो ये है कि गवर्नमेंट के पास में लीगल कंसिस्टेंसी के लिए एक पर्टिकुलर बॉडी होनी चाहिए। जैसे एक इकोनॉमिकल एडवाइज़र काउंसिल होता है ना, इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल, इस काउंसिल के अंदर में एक पर्सन को बैठाया जाता है जो इकोनॉमी एक्सपर्ट है, है ना। वो यहाँ पर प्रधानमंत्री को सुझाव देता है, कई बार प्रधानमंत्री को सुझाव की ज़रूरत होती है तो वो मांगते भी हैं अर्थव्यवस्था से रिलेटेड। तो वैसे ही यहाँ पर एक लीगल एडवाइजरी काउंसिल होना चाहिए, ये बात राइटर बोलते हैं। और लीगल एडवाइजरी काउंसिल में एक्सपर्ट्स होने चाहिए लॉज के, जो यहाँ पे सरकार को रेकमेंड करें कुछ लॉज के बारे में, जिसके ऊपर गवर्नमेंट एक्शन ले सके। वही नहीं हुआ जिसकी वजह से इम्पैक्ट पड़ा। जैसे राइटर बोलते हैं हाल ही कई सारे लीगल इशू हैं। राइटर ने बोला इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कीम आई। अब इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कीम को सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया, असंवैधानिक कह दिया। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कीम के तहत जितना भी पेमेंट आ रहा है, डोनेशन आ रहे हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ को, वैसे सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ को डोनेशन आए हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कीम से, किसी को ज़्यादा किसी को कम, ये हमने देखा। बीजेपी को सबसे ज़्यादा डोनेशन मिला। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको असंवैधानिक करार दिया। असंवैधानिक क्यों दिया? असंवैधानिक इसलिए बोल दिया क्योंकि यहाँ पर ये particular scheme right to information के अंडर में नहीं आती। कहने का मतलब है गवर्नमेंट अगर कोई यहाँ पर गवर्नमेंट से कोई क्वेश्चन पूछता है कि भाई किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा मिला, तो ये चीज़ आपको नहीं बताएगी सरकार, और ना ही वो इस स्कीम के अंदर में कॉन्सेप्ट प्रेजेंट है। तो यहाँ पे अगर आपका पैसा है, आप जानकारी नहीं ले सकते हैं, आपको कुछ पता ही नहीं चलेगा किसका पैसा कितना किसके पास गया, तो भाई यहाँ पर ये तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के पास मैटर जाना ही था। तो सुप्रीम कोर्ट ने देखा और देखने के बाद में ये बोला कि भाई यहाँ पर ये तो कहीं ना कहीं एक वायलेशन है, इसको हम अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे रहे हैं। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर ये जो चैलेंज है ना, इसको अवॉइड किया जा सकता था। कहने का मतलब है अगर एक लीगल एडवाइजर काउंसिल होता तो वो इसमें कवर कर देता। कहने का मतलब है ये जो जजमेंट आया, जजमेंट से पहले ही यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी बैलेंस हो जाती हैं। राइट टू प्राइवेसी का मुद्दा दोस्तों यहाँ पे लेकर आया जा सकता था। ठीक है, कि जो डोनर है उनकी जो प्राइवेसी है वो यहाँ पर हमें देनी है, ठीक है, वो प्राइवेसी का हनन हो जाएगा, ऐसे कई सारी चीज़ें आ सकती थी। लेकिन हुआ क्या, जो कोर्ट का वर्डिक्ट है उसको अवॉइड करने के लिए कोई रिटेलिएशन में एक्शन नहीं लिए गए, कोई यहाँ पर स्टेटमेंट भी नहीं आया। तो उसके लिए यहाँ पर गवर्नमेंट के पास में एक लीगल एडवाइजरी काउंसिल अगर होगा, लीगल एक्सपर्ट्स होंगे जो गवर्नमेंट को समय समय पर राय देंगे, तो वहाँ पर दोस्तों सही चीज़ पर एक्शन लिया जा सकेगा, रिटेलिएशन किया जा सकेगा, क्योंकि ऐसे ही सिमिलर एक्सरसाइज कई सारे और एक्ट में भी हुई है। फिर दोस्तों यहाँ पर बात होती है ट्रांसपोर्टेशन स्ट्राइक की, पता होगा हिट एंड रन जो कानून था, तीन जनवरी को मैंने वीडियो बनाया था, एक लाख लोग उसको देख चुके हैं।
हिट एंड रन जो कानून लेकर आया गया, ये दोस्तों नया वाला जो भारतीय न्याय संहिता है 2023 का, उसके सेक्शन 106 क्लॉज 2 के अंदर में इसको एंटर किया गया। अब हिट एंड रन में क्या बोला गया कि भाई यहाँ पर कोई ट्रक ड्राइवर है, किसी को ठोक के भाग जाता है तो उस पर पेनल्टी लगेगी, 10 साल की जेल हो सकती है या आ, कह सकते हैं एक फ़ाइन चार्ज किया जा सकता है। तो इससे क्या हुआ, जो इतने भी ट्रांसपोर्टर्स थे, ट्रक ड्राइवर थे, सबको पता होगा चक्का जाम कर दिया उन्होंने, सब हाईवेज़ पर ट्रक ऐसे खड़े थे, क्योंकि इसको लेकर काफ़ी चिंताएं पैदा होने लगी ट्रांसपोर्टर्स के बीच में कि जो ये पर्टिकुलर कानून है कहीं इनके ऊपर यहाँ पे बुरी तरह से अप्लाई ना होना शुरू हो जाए। पूरे देश भर में स्ट्राइक देखने को मिला, ट्रक वालों ने बड़ी खतरनाक स्ट्राइक की थी, याद होगा दोस्तों जनवरी के महीने में। तो हुआ क्या, उसके इन सब चीज़ों के बाद में सरकार ने अग्री किया कि हम इस प्रोविज़न को तब तक नहीं लाएंगे जब तक हम इसको सूटेबली अमेंड नहीं कर देते, यानी कि सही तरीके से इसमें चेंजेस नहीं कर देते। तो ऐसे कई सारे इश्यूज़ यहाँ पे दोस्तों उठकर आए, और जिन सभी जगह पे एग्जामिनेशन की एक कमी थी in terms of legal viability, तो वो जो कमी थी ना दोस्तों एग्जामिनेशन की, सोच विचार की, वो यहाँ पर एक लीगल एक्सपर्ट कर सकता है। तो गवर्नमेंट को यहाँ पर एक लीगल एडवाइजरी काउंसिल अगर मिल जाएगा तो उनके कई सारे प्रकार की प्रॉब्लम के सोल्यूशन उनको मिल जाएंगे। फिर यहाँ पर बात आती है एंटिसिपेटेड चैलेंजेस। अब यहाँ पर देखोगे ना कुछ और चीज़ें भी हैं, जैसे यहाँ पर राइटर बोलते हैं, दूसरा अगर आप मुद्दा देखोगे तो अगर लीगल एडवाइजरी काउंसिल हम बनाते हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे प्रधानमंत्री को देश की अर्थव्यवस्था को लेकर सुझाव देने के लिए इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है। तो लीगल एडवाइजरी काउंसिल आपको जितने भी कानून है उसको लेकर एनालिसिस प्रोवाइड करवाएगा, चीज़ें और बेहतर हो सकेंगी, है ना। तो कई बार यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर बॉडी है इसको पावर दिया जाए, ये खुद से भी लीगल रिसर्च और एनालिसिस कर सके। कई बार यहाँ पे अगर प्रधानमंत्री खुद काम सौंपेंगे तब भी ये बॉडी काम कर सके। अब क्वेश्चन यह है कि ठीक है चलो इन्होंने एक सुझाव तो दे दिया लीगल एडवाइजरी काउंसिल का, अब इसमें होगा कौन कौन? तो राइटर बोलते हैं इसमें लीगल ल्यूमिनरीज होंगे, पॉपुलर और बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट जो लॉज में है उनको रखा जाए, रिसर्चर्स को रखा जाए जिनकी स्पेशलाइजेशन हो अलग अलग फील्ड्स में, ऐसा ना हो इसमें किसी को भी रख दिया जाए। अब यहाँ पे अलग अलग स्पेशलाइजेशन के साथ में हो, हर कोई व्यक्ति जो क्रिमिनल लॉ में एक्सपर्ट हो, ट्रेड लॉ में एक्सपर्ट हो, इंटरनेशनल लॉ में एक्सपर्ट हो, बिजनेस लॉ में एक्सपर्ट हो, इवन टैक्सेशन लॉज में एक्सपर्ट हो, तो उनको रखा जाए, उनके बेसिस पे यहाँ पर इसको तैयार किया जाए, वो ज़्यादा यहाँ पर बेहतर एक सोल्यूशन होगा। तो ये जो पर्टिकुलर बॉडी है, कहोगे आप यार कि ऐसा ही बॉडी है तो हमारे पास में यार, जिसको हम बोलते हैं लॉ कमीशन ऑफ इंडिया। ठीक है, आप सही समझ रहे हो, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया दोस्तों एक बॉडी है, लेकिन राइटर बोलते हैं लॉ कमीशन ऑफ इंडिया से अलग है ये एलएसी। तो एलसीआई अलग है, एलएसी अलग है। जिस बॉडी को बनाने की बात की जा रही है वो अलग है। हमारे पास में already law commission of India है, और लॉ कमीशन ऑफ इंडिया जो बॉडी है दोस्तों वो ministry of law and justice के अंडर में काम करती है।
और ध्यान रखिए इनका मेन काम क्या है, अगेन प्रधानमंत्री के साथ काम करना। लेकिन जो सॉरी इस लॉ कमीशन ऑफ इंडिया का मेन काम क्या है, रिकमेंडेशन देना कि हमारे जो एग्जिस्टिंग कानून है, जो करंट समय पर लॉज प्रेजेंट है, उनमें कहाँ कहाँ पर गलतियाँ हैं, क्या क्या मिस्टेक हैं, क्या क्या चीज़ें इंप्रूव हो सकती हैं, तो उस चीज़ को यहाँ पर दोस्तों ये बताता है। जबकि एलएसी क्या होगा, ये प्राइमरीली हमारे प्रधानमंत्री के लिए काम करेगा, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के लिए वर्क करेगा। तो दोनों में यहाँ पे कुछ फ़र्क आपको नजर आएंगे। राइटर बोलते हैं कि अगर आप देख पाएंगे लॉ कमीशन ऑफ इंडिया जो है, ये यहाँ पर इसके पास में कई सारे लीगल इश्यूज़ हैं, कई सारी दिक्कतें हैं, ऑलरेडी यहाँ पर इस कमीशन में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। चार रिपोर्ट्स पब्लिश की गई थी अभी तक लॉ कमीशन के थ्रू 2020 से लेकर 2024 के बीच में। बताओ चार साल में चार रिपोर्ट पब्लिश की हैं, वो भी गवर्नमेंट के रेफरेंस पे। तो इसका काम ऑलरेडी बहुत स्लो है, इसलिए यहाँ पर हमें लीगल काउंसिल ऑफ एडवाइज़र की ज़रूरत है, L sorry legal advisory council L C A की ज़रूरत है, एल ए सी की ज़रूरत है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से याद रख लो, एल ए सी ज़रूरत है। अब बात आ रही है यहाँ पर जो लॉ कमीशन ऑफ इंडिया है, ये जो बॉडी ऑलरेडी हमारे पास में प्रेजेंट है, उसको क्रिटिसाइज़ किया गया है पिछले कई सालों में, ठीक है, कि भाई ये इनफेक्टिव है, पचास परसेंट काम करती है, पचास परसेंट काम नहीं करती है, तो फिर ऐसा क्या फ़ायदा। बहुत कम रिपोर्ट्स उन्होंने पब्लिश किए हैं। तो इस वजह से हमें ज़रूरत है कि अगर हमें लॉज के मामले में चीज़ों को इम्प्रूव करना है तो एक लीगल एडवाइजरी काउंसिल बना दो, वही आपको सोल्यूशन देगी। सरकार के लीगल चैलेंजेस जो हैं वो काफ़ी हद तक सुझाव में सुधर जाएंगे। ये रिकमेंडेशन दोनों राइटर्स का है। आई होप आपको इसके बारे में क्लैरिटी मिल चुकी है। जितनी भी बातें हैं दोस्तों इस पर्टिकुलर एडिटोरियल की, वो सभी चीज़ें यहाँ पे मैंने आपको बहुत ही आसान शब्दों में एक्सप्लेन कर दी हैं। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। ना वैसे तो यही था हमारा डिस्कशन, तो एडिटोरियल क्या बोलता है वो समझा दिया, बाकी सारे छोटे मोटे जो आर्टिकल थे सब हमने बैकग्राउंड डेटा के साथ में कवर किए। आते हैं आज के वर्ड ऑफ द डे पर। तो आज का वर्ड ऑफ द डे है इंट्रेपिड। इंट्रेपिड का मतलब होता है, देखिए इंट्रेपिड बेसिकली एक फैंसी वर्ड है। यहाँ पर इस वर्ड का यूज़ किया जाता है एक पर्सन को डिस्क्राइब करने के लिए, एक पर्सन के एक्शन को डिस्क्राइब करने के लिए। मान लो कोई उस व्यक्ति की ऐसा काम है जो बहुत ही बोल्ड है, बहुत ही बहादुर का बहादुरता का काम किया है, तो उसको हम एज अ इंट्रेपिड डिफाइन करते हैं, यानी कि निडर। तो इंट्रेपिड वर्ड का यूज़ करके फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में एक सेंटेंस बनाओ। सेंटेंस बनाना ज़रूरी है, इससे वोकैब इंप्रूव होगा। कॉम्प्रहेंशन पैसेज के लिए आप काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर रहे हो डेली बेसिस पे। उसके साथ साथ यहाँ पे दोस्तों आपकी वोकैब के साथ साथ मेंस का आंसर राइटिंग के अंदर में आप इस तरीके के जो वर्ड्स है उसका यूज़ कर सकते हैं। तो एक वर्ड डेली आपको कवर करवा रहा हूँ, यूज़ करना ना भूले करें और इसका यूज़ रेगुलर बेसिस पे करा करें, जिससे एक आदत पड़ जाएगी। इसी तरीके से वोकैब इंप्रूव होता है, ठीक है। बाकी आते हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस के ऊपर। मैं जो प्रीलिम्स का प्रैक्टिस क्वेश्चन दिया था कि अगरवुड को लेकर जो तीन स्टेटमेंट्स है बताइए, तीनों में से आ, कौन कौन से स्टेटमेंट सही है। पहला वाला स्टेटमेंट सही है, आपको पढ़ाया था कि जो एक्विलेरिया ट्री है इसी में फंगल इन्फेक्शन की वजह से अगरवुड फॉर्म होता है। दूसरा वाला गलत है कि अगरवुड का इस्तेमाल खाने के अंदर फ्लेवर देने के लिए इस्तेमाल होता है? नहीं दोस्तों, परफ्यूम के लिए, खुशबू के लिए यहाँ पर यूज़ किया जाता है अगरवुड का। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, बट तीसरा सही है, साइट्स के अंदर में अपेंडिक्स टू में कवर किया गया है। That is why option number one and three only is the correct answer. ठीक है, तो वन एंड थ्री यहाँ पर सही है क्योंकि अगरवुड के अंदर में खुशबू बेहतरीन आती है जिसका परफ्यूम वगैरह या दूसरे और हैंड कार्विंग्स में यूज़ किया जाता है। बाकी बीच वाला ऑप्शन गलत है क्योंकि जस, हाँ बीच वाला ऑप्शन गलत है क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि यहाँ कहाँ पर इसका इस्तेमाल होता है, फूड फ्लेवरिंग में इसका इस्तेमाल नहीं होता। बाकी आंसर आपको पता चल ही चुका है, D one and three only. Now इसी के साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।